भारत और चीन की सेनाओं के बीच गलवान घाटी की हिंसे घटना को पूरा एक साल हो चुका है भारत की सेनाओं ने चीन की सेनाओं को मूह तोर जवाब दिया था उस वक्त हालत इतने तनाव पूर हो गए थे कि छोटी सी उकसावे की कारवाई एलेसी पर बड़े टकराव या युद्ध की शुरुवात करा सकती थी भारत और चीन के बीच कई दोर की बाची चली कभी बे नतीजा तो कभी पीचे हटने जैसे एहम फैसलों पर सेहमती बनी सीमा पर संगर्ष और तनाव के बीच लग्ता के पूरवी इलाको पैंगांग तो सो जील सहित तनाव वाले कई शेत्रों में दोनों देशों की सेनाए महिनों तक एक दूसरे के सामने खड़ी रही पूरवी लग्ता की वास्तिक नियंत्रनलेखा एलेसी पर चीन ने पिछले साल अप्रेल महने से ही सीमा विवाज शुरू कर दिया था इसके बाद 15 जून को मामले में तब हिंसक रूप ले लिया जब गलवान घाटी में भारत और चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी आमने सामने के सितिम आ गई थी इस हिंसक टकराओ में भारत के 20 जवान शहीद हो गए थे जबकि चीन के भी 40 से ज्यादत जवान मारे गए थे एक साल से ज्यादत समय बीते जाने के बाद भी पूर्वी लट्दा के कुछ पॉइंट्स पर इस्तिती चस्की तस्पनी हुई है गलवान हिंसा में भले ही चीन ने हिमाकत दिखाई हो लेकिन इस घटना के बाद भारती सेना ने खुद को और मजबूत कर लिया है बीती एक साल में भारती सेना और वायुसेना ने अपनी ताकत को कई गुना बढ़ा लिया है यही वज़े है कि सीमा पर चीन तिक किसी भी नापाक हरकत से निपटने के लिए भारती सेना पूरी तरह तयार है भारती वायुसेना की बात करें तो एक साल में जहां भारती सेना ने लद्दाक सेक्टर में अपनी उपस्तिती मजबूत कर ली वही रफाल लड़ाको विमानों को अपने बेडे में शामिल करके भारती वायुसेना पहले से ज्यादा ताकतवर हो चुकी है रफाल के साथ मिक टूनाइन और सुकोई तीस बेडे उत्तरी सीमाओं पर आसमान में हावी रहे हैं और दूसरी स्क्वारडन कुछ समय के भीतर ही संचालन के लिए तयार हो जाएगी चीन से सट्यू सीमा में भारत ने अपना इंफ्रस्ट्रक्चर पर काम करना भी शुरू कर दिया है गलवान हिंसा के बाद इस काम में और भी तेजी आई है पॉर्डर रोड और्गनेशन यानी बी आरो सटक को सुदम बनाने के लिए दिन राद काम में जुटा हुआ है दुनिया की सबसे उची मोटर योगी सटक उमलिंग लौ, मार्समिक लौ या खार्टूंग लौ सहित सभी शेत्रों में सभी फॉर्वर्ड जगों के लिए सडक संपर्क में सुधार किया गया है उन्हें बी आरो की मदद से पूरे साल सेना की आवाजाई के लिए खुला रखा गया है इस infrastructure का सीधा फैदा कुछी समय में भारत की सेना को मिलेगा जिसमें वो बहुती कम समय में अपने सेनिकों की तेनाती कर सकती है बड़े-बड़े हत्यारों को अब आसां सडक मार्गों से जल्ड से जल्ड तेनात किया जा सकेगा भारती वायुसेना प्रमुक RKS बदोरिया ने भी कहा है कि तेजी से बदल रही सुरक्षा चुनोतियों और पड़ोस और अन्य शेत्रों में बढ़ती भूराजनितिक अनिशिताओं के मद्दे नजर भारती वायुसेना प्राधोकियों को को तेजी से शामिल करके परिवरतन क महत्पुण दोर से गुजर रही है उन्होंने कहा कि एक साल में जब ये हुआ था तो हमने तैनाती की थी उसके बाद एक साल में हमारी ताकत को कम करने का तो सवाली पैदा नहीं होता इस एक साल में भारती वायुसेना ने कई ऐसे कदम उठाए हैं और काम किये हैं जिससे भारती वायुसेने की शम्ता जो एक साल पहले थी, उससे अब कहीं ज़्यादा हो चुकी है। भारती वायुसेने प्रवुक ने कहा कि इंटीग्रेटर थेटर कमांड पर भी भारती वायुसेना तेजी से काम कर रही है। शम्ता बढ़ाने की लिहास से राफेल और LCA के बाद हमने दो तीन बड़े कदम उठाए हैं। उसमें AMCA का सबसे बड़ा है। पाचवी पीडी का एरक्राफ्ट जो देश में बनेगा उसका निर्णे अब ले लिया गया है। यानि फिफ्ट जनरेशन के फाइटर जेट भारत अब खुद बनाएगा। इंट्र इंट्र कामंढ गाहनि थेटर कमांढ के दिस्कुशण चल्राहा है। स्केडारीं डेलरेशन्स विख़ॲ होगा है। अइसर दिस्क्रा कर दोब बैकाने को प्रॉब्सार अग्वशे हैं। बनाति का 007 फिफ्टार्ज कंढ के। वगशा हैं। सबसे बड़ा है एमका का तो फिफ्ट जनेरेशन एरकाफ जो इंड़िया गया है तो वह हमारी इंडस्ट्री के साथ होगा समझा जा सकता है कि चीन की सीमाओं पर बढ़ती चिनोती के मद्दे निजर भारत 1962 जैसी कोई भी गलती अब दोराना नहीं चाहेगा भारत ने गलवान घाटी पे हुई हिंसक जड़ब के दोरान ये साबित कर दिया कि अब भारत वो 1962 वाला भारत नहीं रहा है ये नया भारत है जो की अपनी रक्षा करना और दुश्मन को मूतोर जवाब देना बखुबी जानता है भारती वायू सेना इसमें एक बड़ा किरदार निभा सकती है इसलिए भारती वायू सेना को तेजी से अत्याधुनिक तक्निकों से लैस किया जा रहा है और तमाम अत्याधुनिक विमानों और सुरक्षा उपकरनों से लैस किया जा रहा है अगर आपको इंडिया फर्स्ट का ये वीडियो पसंद आया तो इसे जरूर लाइक करें सब्सक्राइब करें आपका एक पुश बटन हमारे होसलों को भी बढ़ाता है जैहिन जैभारत करें जैभारत